आज दी वीडियो विच में तो आनू सा रहा है नो तेन तरा अलग लग फेस पैक दसोंगी जिस देनाल तुसी कार विच बैटे ही महंगे महंगे प्रोड़क्स दी तरा कारदियां कुछ चीजां यूज तार के अपने चेहरे नो खुपसूरत बना देनाल नाल जड़ा उम्र तुसी रेगलोर इना नो यूज करोगे ता अनू टेर सारे ज़े फाइदे जरूर मिलन वाले ने और तो अनू अपनी स्किन जो है पहला नालो ज्यादा यंग जरूर नजर आ लग जाएगी स्किन टाइट हो जाएगी रिंकल्स जड़े है हौली हौली ठीक होने शुरू हो प्रोडक्ट्स वाल ना सानू पजना पहे नैश्रली साड़ी स्किन ग्लो करे चाहे असी वादी उमर देना लगे वादरिया ता असी अपनी उस उमर नो इंजुआए करिये ना के इस गल्दा साड़े मान में चुड़ा रहे के जिमें उमर वदे गीता साड़ा फेस जो है अशुरू हो गया है बलके एज दे नाल नाल भी तुसी देख्या उड़ा कहीं आधी एज भी चाहे बादरी हुं दिया पर उना दे फेस थे गलो भी बबने आ रहें दा है शाइनी स्किन हों दिया है रिंकल्स यां फाइन लाइन बहुत जादा नजर नहीं आ आंदी है स्किन जो है सैगी या लटक दी होई नजर नहीं आंदी है ता अज मैं तो अनू दसन जा रही है कि तुसी अपनी डाइट दे विच भी केडी कलन दा त्यान रखने है और जड़े स्खास में तिन फेस पैक तो अनू दसने है तुसी जरूर नोट कार लेने है ताकि तो अनू वाकई बहुत चंगे फायदे दिखन वाले ने कारदे विची नॉमल चीजांगी उस कारके बढ़नगे कोई ओदे विच क्यामिकल नहीं है जा आपा सोचे के कोई साइड फेक्ट हो जागा सब तो बना पगाल करिये देखो जड़े अलकोहल कंजूम कार देने स्मोकि पर भी बहुत मड़ा प्रबावुज नहीं हो पांदी और जदो आप अगाल अलकोहल दिकारिये जो बहुत जादा ड्रिंक कार देने ता उना दी जो है डी हाइड्रेशन हो जांदी है बड़ी विच स्किन दे विच में खुशकी हो जांदी है आप समसादी है के पानी जो ह स्किन डल लगनी शुरू हो जांदी है उमर तो पहला ही बेजान स्किन लग दी है रिंकल्स फाइन लाइन दी प्रब्लम शुरू हो जांदी है तो सब तो एता चीज आप गल कर ली के की तुसी नहीं करना है ता खाना की है प्रोटीन हमेशा हर गल दे विच मैं तो आनू प बगलत वटा सब्सक्राइब कर दो마 तुसी अज प्रटीन को कि ने प्रोटीन साहिए लोगा करने लिए बोत प्रोटीन को चाहिए और अगर आप जो उसी प्रेकिन को जादा जुछ दो आता है तुसी अपनी डाइट देविच दाल, दही, दुद, एग, नॉन-वेजिटेरियन हो ता तुसी फिश यह चिकन भी अपनी डाइट भी ज़रूर शामिल करो सो चंगे सोर्सिस जुनने भी प्रोटीन दे होंदे है वो तुसी शामिल करो दालां जो है लग लग तरह दी दालां खाओ, काले छोले ने, राजमा है, मुंगी दी दाल है, ए सब चीजान जिनने विच प्रोटीन चंगी मातरा विच मिल रहा है, आपने दो मील्स है विच प्रोटीन ज़रूर तुसी रखना है, गोगल करिए एंटी ऑक्सिजेंट साधी फ्रूट्स खान देया, उसे नाल जिनने ज्यादा सानो विटामिन C, विटामिन E, विटामिन E, विटामिन B complex साधी बोड़ी विच जाएगा, तो एंटी ऑक्सिजेंट ने, जिनने फ्री रेडिकल्स ने, उनननों साधी बोड़ी तो बाहर करन दा काम एंटी अपनी जाएगी जाएगा, जिननने फ्री रेडिकल्स ने, जिननन फ्री रेडिकल्स ने, टॉक्सिंस ने, बोड़ी देविच जो है, एडवांस एजिंग दा काम शुरू कार देने, यह से लही सानो एथे, एंटी ऑक्सिजेंट आपनी डायत ज़रूर लेने ही लेने है, फ्रूट्स है हरे पत्यदार सब्सियाने सालड खाओ देखो पार-पार के चीज़न साड़े कोल है बजाए कि ऐसी बाद विच सप्लिमेंट्स वाल पाज़े है कि शाइद सप्लिमेंट खावांगे तो साड़ी सके निगदाम बदल जाएगी जहां नहीं है डेली डाइट दे पीन अजान देया कि साड़ी जडी बॉड़ी पानी था किना खास रोल है तो नालदिनाल फ्रुट जडे हुंदे ने यह ने फ्राइज चीजाने बेकरी प्रदक्ट्स ने जंक फूर्ड है ए चीजान सामू काट तो काट खाने ही चाहे देगाल करिए अगर अगर आपा ची बिस्किट्स है, पेस्ट्रीज ने, यह और भी आपकार्द वीच मिठी चीज़ बना रहे हैं, खा रहे हैं, वाइट शुगर असी यूज का रहे हैं, तो उसे नाल जड़ी स्किन और सैगी हो लटक दी है, उसे नाल जादा, तो इसलिए असी अपने स्किन नो बहुत जादा शुगर नहीं देनी है, क्योंकि जादा शुगर वाली चीज़ां खान देना, भी रिंकर्ज और फाइन लाइन्स भी प्रॉब्लम हो जान दी है, और जड़ी स्किन और लटक नहीं शुरू हो जान दी है, जड़ा भी कोई बह यह लेकर यहां लेगा है, बहुत ज़ादा शीजां मिक्स नहीं करनी है, एक केला ले लो चंगी तरह मैश कर लो पक्या हो यह एक केला होएगा, ता उसमघंड शुगर तो इसमट से एड़ करना है एक चमच हनी, यानि के शहद इसमग अच्छी तरह मिक्स कर के पेस्ट बन कर लो 20 मिनिट्स तक तुसी इसको आपने फेस ते रखना है उस बात उसी नॉर्मल पाड़ी ना लिसको तो लो तुसी जरूर दो दिन बाद यहां तो आनू बहुत ही वदिया इसना रिजल्ट मिलन वाले ने के लिए आपने बहुत सारे फायरे ने पोटाशियम है मेगनीशि है इसे वीच ते हनी है जड़ा ओभी बहुत हेल्दी है साड़ी अगर आसी खांदे आँ चीजां तामी सानू बैने पिट मिल दा जद असी चहरे ते लगावांगे साड़ी डेट स्किन ना जड़ी ओ आउट होएगी फाइन लाइंस ने रिंकल्स ने ओ ठीक होणिया शुर इसे विच तोसे चड़ा अलो-फेरा है चाहे के अलो-वेरा लेलो जो तो अड़े चाहे कारदे पी गठर लगलाओ उस पत्ती चंब लागलंश तो मिले याँ लग नहीं या ताम लोग्लाति कोई तो मार्किट पशे अलो-वेरा घ्याओ और पार खीरिय ताछी मिक्स यार अलोवीरा जेल इसनों अच्छी तरह मिक्स करो, फेस ते अपलाई करो और उस तो बाद 20 मिनिट सक रखो, वी मिनिट रखन तो बाद फेसनों नॉमल पाणी नाल या ठंडे पाणी देनाल तो लो और तुसी इसनों भी रेगुलर अपलाई कार सक देओ, बहुत ही अच्छा है अलोवीरा जेल जो फेस से कोई भी निशान के विरपए हों देने, ओवी इस दे नाल तो ठीक होंगे, जड़ी आपा गयने, सन बर्न हो जान दा है, टैनिंग हो जान दी है, ओवी इस दे नाल ठीक होंड वाली है, ते नाल दे नाल ये बहुत अच्छे है, अंटी आक्सिद दही दी हूम रेमडी जड़े एग यूस कार देने, ओजरूरे रेमडी नो अपना साग देने, जड़ा एग वाइट है, एक एग दा एग वाइट तुसी कार लेना है, उस दे विच दो चमच दही तुसी, पहला एग वाइट जड़ा उसनों अच्छी तरह तुसी मैश कार देना है, उस दो बाद तुसी देखो गे इस देनाल तुआडी स्किन जड़ी है, तुआनों टाइट भी जड़ूर फिल होनी शुरूरेगी, ओपन पोर्स दे जड़ी प्राब्लम है, ओ भी अत्य ठीक होएगी, फाइन लाइज भी जड़ूराद हो रही है, ठीक होनी शु जाहे के दो तिन दिन बाद एक बार लगाओ, चाहे के हफ्टे विच एक बार लगाओ, तुसी जिमे जिमे लगाओगे तुआनों लगाओगे, तुसी आपने आप इसनों लों कंटीन्यूर रखोगे, ता ही तौनों रिजल्ट मिलनगे, यह भी जरूर कहोंगी, इनन तिन करनी है कि यसी कारदा बढया साफ सुत्रा और फ्रेश खाना ही खाये एनी के कहिया दे फ्रिज बिच दो तिन तिन पुराणी दिन दी सबसी पाई हुं दिया गरम करके खा रहे हो अजेहा भी बल्कुल नहीं करना है जिस दिन बढ़ाई उसे दिन खाओ ताजा फ्रेश खाना नहीं होएगी तो अड़ी ओवराल बॉडी तो अड़ा थैंक्स जरूर करेगी वीडियो आजी चंगी लगी है तैस नो लाइक के शेर जरूर का देना अपने कमेंट्स जरीवी अपने इस सुझाहा जोड़ी है मेना जरूर सांजे करना हुन तक पेज नू फॉलो नहीं कित सब्सक्राइब